नमस्कार दोस्तो दोस्तो जैसा कि आपने थामनेल में पहले ही देखा है कि आज की वीडियो सस्पैंशन पीरियड के दौरान क्या पे मिलेगी उसके रिकार्डिंग है एक government employee को उसकी appointing authority के इलावा कोई भी officer suspend नहीं कर सकता है अगर इसको explain करें तो किसी भी government employee का DDO जा खुद DM ही क्यों न हो government employee की suspension का order तब तक sign नहीं कर सकता है जब तक कि वो खुद उस government employee की appointing authority नहीं है इसको लिखा गया है punishment and appeal rules 1970 rule 4 में rule 4 sub rule 1 में explain किया गया है कि किन situation में government employee को suspend किया जा सकता है इसमें पहली situation है जब government employee के against disciplinary proceedings initiate की जाने वाली हो जा कर दी गई हो यानि कि pending हो तो इस case में appointing authority suspension order जारी करके government employee को suspend कर सकती है दूसरा case है जब government employee के against criminal offense की investigation चल रही हो तब भी appointing authority government employee को suspend कर सकती है इनी rules के rule 4 sub rule 2 में ऐसी situation बताई गई है जिसमें government employee को अपने आप ही suspend माना जाता है इसमें हम एक important situation ही read करेंगे बाकी हम read नहीं करेंगे ताकि video जादा लंबी ना हो जाए तो इसमें पहली situation है जिसमें government employee को अपने आप ही suspend माना जाएगा जब government employee को criminal charge जा किसी और वज़ा से police custody में 80 गंटे से जादा के लिए रहना पड़ता है तो दोस्दो suspension के case में कितनी pay मिलेगी वो जानेगे उसने पहले अगर अभी तक आपने चैनल को subscribe नहीं किया है तो चैनल को subscribe जरूर कर लीजेगा और साथी bell icon को click करना मत बूलना ताकि जब भी कोई नहीं video आए तो आपको उसका notification मिल सके अगर आप इस चैनल पर available हर वीडियो को category wise देखना चाहते हैं तो आप इस चैनल की playlist में जाकर हर वीडियो को category wise देख सकते हैं पंजाब civil service rule volume 1 part 1 का chapter 7 dismissal, removal, suspension and resignation suspension period के दोरान क्या pay मिलेगी उसको भी deal करता है rule 7.2 में पंजाब government में कारेज़त करमचारियों को दो category में divide किया गया है क्योंकि suspension period के दोरान उनको अलग-लग तरीके से pay दी जाती है पहली category में warrant officer है जो substantially military duty में ही होते हैं अगर उनको suspend किया जाता है तो जो military employment में suspension के दोरान पे दी जानी होती है वही उनको दी जाती है दूसरी category में warrant officer के इलावा सभी government employees आ जाएंगे इसको देखिये लिखा गया है इसको read करके हमें पता चलता है कि suspension के दोरान जो pay दी जाती है उसको subsistence allowance बोलते हैं और देखिये subsistence allowance में उनको क्या pay दी जानी है वो लिखा गया है कि half pay leave पर जाने पर जितनी pay government employee को दी जाती है वही as a subsistence allowance दी जाती है इसके साथ ही लिखा गया है कि leave salary पर dearness allowance भी दिया जाएगा अब बात करते हैं कि half pay leave पर जाने पर क्या pay दी जाती है तो देखिये जिस दिन half pay leave शिरू होती है उससे एक दिन पहले जो भी pay होती है जैसे कि basic pay और grade pay इसमें अगर पुराने समय की बात करें तो dearness pay भी शामिल कर दी जाएगी और अगर आज की बात करें तो interim relief भी शामिल हो जाएगा जो total बनेगा उसको half कर दिया जाता है और जो amount आती है उसको leave salary बोलते हैं और इस amount पर dearness allowance भी calculate करके दिया जाएगा और जब इस amount पर dearness allowance calculate करके दिया जाएगा तो वो भी automatically half हो जाएगा next इसी rule में पढ़िए देखे लिखा गया है कि compensatory allowance जितने भी है वो जिस दिन suspension होई थी उससे एक दिन पहले की pay पर full rate पर दिये जाएगे और शर्त यही होगी कि उन compensatory allowances के regarding जितनी भी conditions है वो fulfill होनी चाहिए जैसे कि अगर हम बात करें mobile allowance इस condition पर दिया जाता है कि government employee on duty है और इससे पता चल गया कि mobile allowance suspension period में नहीं दिया जाएगा house rent allowance की condition suspension period में भी fulfill हो रही है तो house rent allowance full pay पर full rate पर मिलेगा और full pay कौन सी लेनी है जो suspension period पर जाने से पहले जो pay दी जा रही थी ऐसे ही city compensatory allowance और medical allowance भी दिया जा सकता है subsistence allowance की एक और condition जे है कि ये तब ही दिया जाएगा जब government employee certificate देगा कि उसने कोई भी private service, private employment या private business नहीं किया है और अगर उसने ऐसा किया है तो उसकी अगर income subsistence allowance से बढ़ जाती है तो उसको कोई भी subsistence allowance नहीं देना है और अगर उसकी subsistence allowance से income कम रहती है तो जितना भी difference होगा वही उसको as a subsistence allowance दिया जाएगा अब देखे इसी रूल के परवीजो में लिखा गया है कि inquiry 6 महिने में complete कर लेनी चाहिए अगर inquiry 6 महिने में complete नहीं होती है suspension period को 6 महिने से बढ़ाना पड़ जाता है तो competent authority को order करना पड़ेगा कि government employee की subsistence allowance में कोई भी changes नहीं हुआ है जहां competent authority उसको 50% बढ़ा सकती है जहां competent authority उसको 50% कम भी कर सकती है competent authority subsistence allowance को 50% तभी बढ़ा सकती है जब suspension period government employee की वज़ा से ना बढ़ाया गया हो और suspension period को 50% तभी कम किया जा सकता है जब suspension period government employee की वज़ा से बढ़ाना पड़ गया हो अब देखिए हमें पता चला कि subsistence allowance में basic पे, grade पे, dearness पे, interim relief आदी को half कर दिया जाता है और इस half amount पर ही dearness allowance दिया जाता है और उसके बाद city compensatory allowance और compensatory allowances जैसे की house rent allowance, city compensatory allowance और fixed medical allowance, full rate पर दिये जाते है दोस्तो, compensatory allowance को पंजाब civil service rule volume 1, part 1 का chapter 5th deal करता है इसी chapter में लिखे provisions के कारण compensatory allowances को full rate पर दिया जाता है जिसकी वज़ा से chapter 7 में भी लिखा गया है पंजाब government की instruction के according अगर कोई government employee casual leave के इलावा 10 दिन की चुटी पर जाता है जा 10 दिन की LTC पर भी जाता है तो उसको पूरे महीने का mobile allowance नहीं दिया जाता है इसके साथ ही convince allowance भी duty के लिए convince maintain करने की condition पर ही दिया जाता है दोस्तों उमीद आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी अगर आपकी किसी भी तरह की query है तो आप हमें हमारी email id finastyacademy at the red gmail.com पर बेश सकते हैं मिलते हैं next वीडियो में Thank you so much